Jai Hind दोस्तों, आज हम लोग जानेंगे conveyor interlocking सिस्टम के बारे में। इंटरलॉकिंग सिस्टम क्यों ज़रूरी है इंडस्ट्री में और इसे कैसे किया जाता है और इसका वायरिंग कैसे होता है, इसके बारे में पूरी डिटेल से जानेंगे। तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये बहुत बेनिफिशियल video है। Conveyor interlocking system, conveyor interlocking system ये इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है और इसका वायरिंग जानना बहुत ज़रूरी है कि ये कैसे होता है और कैसे ये बंद हो जाता है। इंटरलॉकिंग कहने का मतलब है कि यदि यहाँ पर कन्वेयर है, ये मान लिया कि एक कन्वेयर हो गया, ये BC1 यानी कि बेल्ट कन्वेयर 1, फिर उसके बाद एक और कन्वेयर हो गया यहाँ पर, ये हो गया आपका BC2, और यहाँ से एक और कन्वेयर जा रहा है, इसको बोल देते हैं BC3 यानी कि बेल्ट कन्वेयर 3। इसके आगे भी हो सकता है कन्वेयर, यहाँ से भी कन्वेयर जा सकता है, ये हो जाएगा BC4। ये समझाने के लिए तो इस टाइप से कन्वेयर का डिजाइन किया जाता है कि यहाँ से जो मटेरियल है, मटेरियल को कन्वे करने के लिए यूज किया जाता है। तो मटेरियल यहाँ से उठाता है और यहाँ से कन्वेयर के द्वारा यहाँ पर आके ये गिर जाता है। फिर उसके बाद BC2 का काम है कि यहाँ से मटेरियल को उठाया इस जगह से और यहाँ से आके इस जगह पर गिरा दिया। और BC3 का काम है कि यहाँ से लेके यहाँ तक। और यहाँ के बाद आपका इंडस्ट्री में बहुत सारे अलग अलग, ये लोहा इंडस्ट्री में यानी कि आयरन इंडस्ट्री में, stone crusher इंडस्ट्री में, cement plant वगैरह में सारा जगह कन्वेयर यूज किया जाता है। और लास्ट में यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर आपका कोन क्रेशर भी हो, ठीक है, यहाँ पर ये कोन क्रेशर हो और कोन क्रेशर में जाके ये यहाँ पर गिर जाता होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये यहाँ तक मटेरियल को पहुँचाना, यानी कि इस जगह से मटेरियल को उठाया और यहाँ तक ये मटेरियल को नीचे इस मशीन में डाल दिया। तो इस कन्वेयर के थ्रू ही सारा काम होता है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या होता है, इंटरलॉकिंग सिस्टम क्यों जरूरी हो जाता है कि मान लिया कि इसे हम भूल जाते हैं फिलहाल, अभी BC4 के बाद जो है ये इसको हटा देते हैं, अभी यहाँ तक समझते हैं कि आखिर में इंटरलॉकिंग सिस्टम क्यों ज़रूरी है। तो मान लिया कि यहाँ से कन्वेयर के द्वारा मटेरियल तो जा रहा है, लेकिन बाय चांस यदि BC3 breakdown हो जाता है तो क्या होगा? तो यहाँ इस साइड का जितना भी मटेरियल यहाँ पर वेस्ट होना चालू हो जाएगा, यानी कि इस पर भर जाएगा और भरने के बाद ये नीचे गिरना चालू हो जाएगा। इसीलिए conveyor interlocking सिस्टम का यूज किया जाता है कि यदि ये कन्वेयर बंद हो जाए, यानी कि BC3 conveyor बंद हो जाता है, तो ऑटोमेटिकली ये कन्वेयर भी स्टॉप हो जाए और ये कन्वेयर भी स्टॉप हो जाए, यानी कि हमारा कोई भी मटेरियल वेस्टेज ना हो, इसीलिए conveyor interlocking सिस्टम का यूज किया जाता है। तो आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब इसका हम लोग समझते हैं डायग्राम कि कैसे इसका इंटरलॉकिंग करते हैं। एक्चुअली इंटरलॉक हम लोग करते हैं इलेक्ट्रिकल से, इसमें मैकेनिकल से कहीं भी ऐसा अभी तक नहीं है कि मैकेनिकली हम इसको बंद कर सके। तो इसका जो इंटरलॉकिंग करते हैं हम लोग इलेक्ट्रिकल से करते हैं। उसमें बहुत सारे ऐसे पॉइंट होता है जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अभी किससे हटा देते हैं कन्वेयर का, और इसका जो डायग्राम है, इसका जो वायरिंग है, उसे समझते हैं कि कैसे करना होता है। तो पावर वायरिंग में आपको तो कोई डिफिकल्ट नहीं होता, क्योंकि अगर 3 फेज मोटर है तो यहाँ से आपका RYB direct contactor में जाता है और कॉन्टेक्टर से जब कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा तो वहाँ से आउट हो जाता है और उसके बाद मोटर में चला जाता है। तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। इसमें मेन जो इसका इंटरलॉकिंग सिस्टम है जिससे कंट्रोल किया जाता है, वो किया जाता है इलेक्ट्रिकल कंट्रोल वायरिंग से इस इंटरलॉक सिस्टम का कंट्रोल किया जाता है, यानी कि कन्वेयर को बंद किया जाता है। उससे हम लोग समझेंगे और उसी को बारीकी से समझना है आपको, तो video को बने रहें। तो कॉन्टेक्टर को स्टार्ट करने के लिए दो तरह का होता है। एक तो होगा यदि आपका 440 का कॉन्टेक्टर होगा तो दोनों में लाइन होगा, नॉर्मली होता है लाइन न्यूट्रल। तो यहाँ से एक लाइन हो गया हमारा और एक हो जाएगा हमारा न्यूट्रल, ठीक है, एक लाइन और एक न्यूट्रल। और इसी से हम लोग समझेंगे कि कैसे करना है। जैसे कि ये लाइन हमारा सप्लाई आ गया और यहाँ से हमारा न्यूट्रल का सप्लाई आ गया। अब इसी में हम लोग क्या करते हैं कि इसमें BC3 तक समझ, BC3 या BC4 तक समझेंगे। तो <clears throat> सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले यहाँ कंट्रोल वायरिंग से आता है। कंट्रोल वायरिंग से आने के बाद एक सबसे पहले MCB लगा होता है, ठीक है। MCB का सिंबल इस टाइप से होता है, ये MCB हो गया। MCB का फुल फॉर्म होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, ठीक है। तो यहाँ से MCB आ गया और उसके नीचे जस्ट यहाँ पर आपको मिलेगा, यहाँ पर आपको मिलेगा OLP, यानी कि ओवरलोड प्रोटेक्टर। तो इसलिए क्योंकि <clears throat> यदि मोटर ज़्यादा एम्पियर लेने लगे या फिर उसमें कोई दिक्कत आ गया तो उस समय ओवरलोड से ये ट्रिप कर सकता है, ठीक है। तो ओवरलोड आ गया। ओवरलोड के बाद आ जाता है यहाँ पर हमारा स्टॉप पुश बटन, ठीक है। तो स्टॉप पुश बटन इस टाइप से होता है।
ठीक है, स्टॉप पुश बटन हो गया ये स्टॉप पुश बटन यानी कि NC normally close. फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं यहाँ से, तो यहाँ से आगे बढ़ने के बाद हमारा क्या आ जाता है, स्टार्ट पुश बटन आ जाता है इस टाइप से। तो ये स्टार्ट पुश बटन हो गया यानी कि NO, normally open normally close, overload protector और मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ये इतना आपको फुल फॉर्म भी मालूम होना चाहिए। अब यहाँ से स्टार्ट होने के बाद क्या होता है, यहाँ पर से यहाँ से हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ से कॉन्टेक्टर को सप्लाई देते हैं, यानी कि यहाँ पर एक कॉन्टेक्टर लगाते हैं, ठीक है, कॉन्टेक्टर लगाते हैं और कॉन्टेक्टर को यहाँ से कॉइल पर सप्लाई दे देते हैं और दूसरा इधर से हम न्यूट्रल का सप्लाई दे देते हैं। तो हमारा जो ये BC3 मान लेते हैं, BC3, ये BC3 का हमारा ये कंट्रोल वायरिंग कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब इसे इंटरलॉकिंग कैसे करना है इसे समझते हैं। ये तो हमारा हो गया BC3 का, सेम वैसे ही यहाँ पर हमारा BC2 का भी होगा, सेम यहाँ पर फिर वैसे ही MCB लग जाएगा यहाँ पर हमारा MCB, ठीक है। उसके बाद सीधा नीचे आएगा, फिर यहाँ पर हमारा लग जाएगा OLP यानी कि ओवरलोड प्रोटेक्टर, फिर वहाँ से नीचे आएगा, नीचे आने के बाद हमारा सप्लाई आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारा NC यानी कि स्टॉप, और उसके बाद यहाँ से आ जाएगा हमारा स्टार्ट पुश बटन, और सेम प्रोसेस यहाँ से स्टार्ट होने के बाद क्या हो जाएगा, ये फिर हमारा चल जाएगा कॉन्टेक्टर में और यहाँ से एक न्यूट्रल को सप्लाई मिल जाएगा। अभी आपको इंटरलॉक कैसे करना है इस video में बने रहिए आप। पहले आपको एक दो तीन कन्वेयर के पूरा डायग्राम बनाते हैं, उसके बाद इसको इंटरलॉकिंग करेंगे। फिर यहाँ से आ जाते हैं, यहाँ से फिर हमारा ये MCB हो गया, फिर उसके बाद हमारा ये OLP हो गया ओवरलोड, उसके बाद फिर यहाँ से स्टॉप पुश बटन हो गया, फिर यहाँ से स्टार्ट पुश बटन हो गया, और यहाँ स्टार्ट पुश बटन होने के बाद फिर हमारा ये जो हो जाएगा कॉन्टेक्टर हो जाएगा, यानी कि BC3, BC2 और यहाँ पर BC1, यानी belt conveyor 1, belt conveyor 2 और बेल्ट कन्वेयर 3। ये हो गया हमारा BC1, ठीक है, यहाँ तक पहुँच रहा है ये BC1 हो गया। सेकेंड में यहाँ से मान लिया कि ये BC2 हो गया, ठीक है, और सेम यहाँ से ये BC3 हो गया। यहाँ पर बेल्ट कन्वेयर, बेल्ट 2 और बेल्ट कन्वेयर 3। अब करना कैसे इंटरलॉकिंग आपको, जैसे मान लें कि ये तो आपका, जैसे ये कन्वेयर आपका चालू है तो ये भी चालू होगा, और ये चालू है तो ये भी चालू होगा, यही होता है। अब ये कन्वेयर यदि बंद हो जाता है तो इसे हमें बंद करना है। इसको एक्चुअल ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर भूल गए, यहाँ पर ये देखिए आप, यहाँ पर ये सारा का सारा होल्डिंग देना होगा, ठीक है। ये सारा होल्डिंग होगा तभी तो जाके ये होल्ड होगा, क्योंकि जब तक स्टार्ट पुश बटन को होल्ड नहीं करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जब तक दबा कर रखेंगे तभी तक ये चलेगा। तो ये सबका होल्डिंग भी हो जाएगा, हो गया ये। तो यहाँ होल्डिंग जरूरी, होल्डिंग कैसे करते हैं, इसका वायर इस कॉन्टेक्टर के थ्रू NO के थ्रू घुमा देते हैं और ये तो होल्डिंग हो जाता है। अब इसका सेम वही प्रोसेस करना है यहाँ पर भी। तो यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ से जो एक वायर यहाँ पर आया आपका, ठीक है, उसके बाद यहाँ से आउट हो गया, ठीक है। तो जो यहाँ से आउट होगा इस जगह से, मान लें कि यहाँ से आउट हो रहा है तार, ठीक है, तो ये आउट वाला वायर को ही क्या करना है आपको कि यहाँ से इसको उठाना है और इसके NO point से, इसके NO point से घुमाकर इस वायर में कनेक्ट कर देना है। क्लियर है कि यहाँ से स्टार्ट पुश बटन का जो वायर है उसी वायर से यहाँ से आउट करके इस BC3 के कॉन्टेक्टर से, यानी कि उसके अगले वाले जो कन्वेयर है उस कन्वेयर का जो यहाँ से कॉन्टेक्टर का है, इस जो NO का है, यहाँ पर सेम NO से घुमाकर इस कॉन्टेक्टर को यानी कि BC2 को सप्लाई देना। तो कैसे काम करेगा, <clears throat> जैसे ये कन्वेयर हमारा रनिंग हो गया, रन हो गया, तो क्या होगा, ये NO जो है, ये NO point ये क्या हो जाएगा, NC में कन्वर्ट हो जाएगा। ये कॉन्टेक्टर जब ऑन होगा तो ये NC हो जाएगा और NC होने के बाद यहाँ पर इसको सप्लाई दे देगा, ठीक है, क्लियर है। जैसे हम इसको प्रेस करेंगे, जैसे इसको प्रेस करेंगे तब जाके ये ऑन हो जाएगा, ठीक है, ये ऑन हो जाएगा और ये चलना स्टार्ट हो जाएगा, ये ऑन होके चलना स्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद क्या करना है कि आप BC1 को अगर इंटरलॉकिंग करना है तो सेम प्रोसेस ऐसे ही है, यहाँ से ये वायर उठाना है, ठीक है, यहाँ पर पॉइंट बना दीजिए समझने के लिए, ठीक है, यहाँ से एक पॉइंट का तार उठाना है। उसके बाद क्या करना है कि इसके NO point से, इसके NO point से लाना है और इसके NO point के दूसरे सिरे से उठा के इस कॉन्टेक्टर को दे देना है। तो जैसे ये चालू होता है इसको सप्लाई दे देगा, लेकिन तब तक सप्लाई <clears throat> ऐसे नॉर्मली सप्लाई नहीं मिलेगा, क्योंकि जब तक ये प्रेस नहीं करेंगे आप, जब तक यहाँ पर सप्लाई यहाँ तक ये ऐसे घूम के नहीं आएगा। जब इसे हम प्रेस करेंगे स्टार्ट पुश बटन को, तभी जाके इसको सप्लाई मिलेगा। क्लियर है? अब काम कैसे करेगा, जैसे मान लिया कि चलते चलते ये कन्वेयर यानी कि BC3 conveyor stop हो गया, बंद हो गया, तो क्या होगा, ये जो NO है पॉइंट, यहाँ पर NO point है, जब ये ऑन होगा तो क्या हो जाएगा, कन्वर्ट होकर NC हो जाएगा, यहाँ सप्लाई दे रहा था। तो जैसे ही बंद होता है तो वापस क्या हो जाएगा, NO हो जाएगा और इस कन्वेयर को स्टॉप कर देगा। ठीक है, ये बंद हो गया, यानी कि इससे इस कन्वेयर को इंटरलॉकिंग दिया गया है। ठीक है, वैसे ही अगर BC2 conveyor stop हो जाता है तो BC2 conveyor stop होगा जैसे ही, तो यहाँ जो NO की इसका सप्लाई NC में मिल रहा था वो क्या हो जाएगा, वापस फिर NO में आ जाएगा और NO होने के बाद क्या कर देगा, BC1 को स्टॉप कर देगा। तो सेम प्रोसेस है, यानी कि जो भी आगे कन्वेयर बंद होता है उसके बाद वो पीछे वाला कन्वेयर को ऑटोमेटिक स्टॉप कर देना, उसी को इंटरलॉकिंग सिस्टम कहा जाता है। ये बहुत इसका ज़्यादा बेनिफिट है, इससे आपका मटेरियल स्प्लैश नहीं होता है, यानी कि मटेरियल वेस्टेज नहीं होता है, जहाँ तहाँ इकट्ठा नहीं हो पाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी था इसको जानना कि आखिर conveyor interlocking सिस्टम कैसे काम करता है, और इसका मेन जो वायरिंग होता है इसका कंट्रोल का ही होता है। और इसमें समझने वाली बात है कि यदि इसी में आपको बीच बीच में अगर और कुछ सेफ्टी लगे हुए हैं तो इसमें सारा सेफ्टी इसमें कनेक्ट होता चला जाएगा। लेकिन लास्ट में जो आपको काम करना है कि जो कॉन्टेक्टर है, कॉन्टेक्टर से आपको NO से एक बार सप्लाई घुमाना ही होगा, तभी जाके इंटरलॉकिंग होगा। अब BC3 है और BC3 के बाद हमने बताया था कि मान लीजिए कि यहाँ पर आपका ये यहाँ पर कोन क्रेशर है, ठीक है, कोन क्रेशर है। अब यहाँ पर क्या होगा कि BC3 तो हम किसी से इंटरलॉकिंग नहीं कर रखे अभी यहाँ पर, तो कोन क्रेशर यदि स्टॉप होता है या कोई भी जो जिस मशीन में ये प्रोडक्शन जा रहा है, अगर यदि वो स्टॉप होता है तो इस कन्वेयर को इस मशीन से इंटरलॉकिंग किया जाता है। यानी कि ये मशीन यदि स्टॉप हो जाता है तो इस कन्वेयर को बंद कर देगा, यदि ये कन्वेयर बंद होता है तो ये इसको बंद कर देगा, और ये बंद होगा तो फिर इसको बंद कर देगा। यानी कि टोटली BC1 से लेकर BC3 तक कन्वेयर तब बंद हो जाएगा जब एकदम मेन जो मशीन है, यानी कि जहाँ पर मटेरियल गिर रहा है वो मशीन बंद हो जाता है। तो एक ही बार में ये जितने भी 3 4 5 6 जितने भी कन्वेयर है वो सारा बंद हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको ये इंटरलॉकिंग सिस्टम समझ में आया होगा। बाकी और कुछ भी इसके बारे में पूछना है आपको तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए Jai Hind.